साथियों, शिक्षा के खेत्र में भारत कभी नालंदा और त्यक्थ सिला जैसे विश्विविदालों का केंद्र हुआ करता था पूरी दुनिया से लोग यहां पढ़ने और सिखने आते थे अगर हमें भारत के वैभाव को वापिस लाना है तो हमें शिक्षा के उस गवर्व को भी वापिस लाना होगा इसलिए आज भारतिये कलेवर में ढली आदुनिक शिक्षा व्यवस्ता यह देश की प्रात्मिक्ता है इसके लिए हम हस्तर पर काम कर रहे हैं आपने देखा होगा पिछले आठ बरशों में रिकार्ड संख्या में युनिवर्सिटीज भी खुली है मेडिकल एजुकेशन जैसे फिल में जहां युवाओं का रुजान भी है और देश की जरुरत भी है उसे देखते हम हर जिले में मेडिकल कॉलेज खोल रहे हैं आप देखिए 2004 से 2014 के बीच देश में 145 मेडिकल कॉलेज खोले थे जबकि 2014 से 2022 के बीच 260 से ज़्यादा मेडिकल कॉलेज खोले गए बीटे आठ वर्षों में देश में और एक खुशी की बात है देश में हर सप्ता एवरी भीक एक युनिवर्सिटी और दो कॉलेज खुले हैं एवरी भीक यह स्पीड और स्केल इस बात के गवाँ है कि भारत उस युवापीडी का पूल बनने जा रहा है जो विश्व के भविश्य को दिशा देगी साथियों महात्मा गांदी कहते थे कि सिक्षा हमारे आसपास की परिस्तित्यों के अनुकूल होनी चाहिए तभी उसकी सार्थक्ता बनी रह सकती है इसलिए देश देश देश्य विवस्ता में एक और अहम बड़लाव किया है यह बड़लाव है एजुकेशन सिस्टिम में स्थानिय भाषा को महत्म देदा अब हम देख रहेते सारा गुजराती में जिस प्रकार से कवीता के माध्यम से जीवन के मुल्यों की चर्चा हमारे साथियों ने की मात्रु भाषा की ताकत गुजराती भाषी होने के कारण वह उस शब्दों को से उपर उस भावना को पकड़ पा रहा था मैं अनुभव कर रहा था साथियों गुलामे के समय अंग्रेजों ने इंग्लिस को ही शिक्ष्या का एक पैमाना बना दिया था दुर्भागे से आजादी के बाद भी हमुज हीन भावना को डोते रहे इसका सबसे बड़ा नुक्सान हमारे गरीब के बच्चों को दलीतों पीछडों और कमजोर वर्क को हुआ प्रतीबा होने के बाद भी उन्हें केवल भाशा के आधार पर प्रतियुगिता से बहार कर दिया जाता था लेकिन अब मेडिकल और एंजिनिरिंग जैसी पढ़ाई भी स्थानिय भाशा में की जा सकेगी इसी तरह भारतिय जरूरतों के हिसाब से देश ने और भी कई बढ़लाव किये हैं पिछले कुछ वर्सों में हमने पैटेंट इको सिस्टिम पर काम किया और पैटेंट फाइल करने को आसान बनाया है आज IIT, IISC जैसे समस्तानों में पहले से कहीं जादा संख्या में पैटेंट फाइल हो रहे हैं आज सिक्षा के शेत्र में बड़े पहमाने पर टेकनलोजी का इस्तेमाल हो रहा है इसलिए स्कूलों में लर्निंग टूल का उप्योग होने लगा है अब युवाओं को किताबी ज्यान के साथ ही स्किल, टेकनलोजी और इनोवेशन के लिए तयार किया जा रहा है इससे हमारे युवाँ रियल वर्ल के प्रॉब्लम्ट के लिए तयार हो रहे हैं उनके सॉलूशन्स खोज रहे हैं